तो हलो व्रिवन आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ तो मिर्जापुर को लेके दोस्तों काफी बड़ी अपडेट हाई है और वर्वास मुवी को लेके यहाँ पे दो पोस्टर रिलीज हुए एक कल हुआ था और एक आज हुआ है बाई उन पर तो बनता है जादा बनता है बाई तो चलिए शुरू करते हैं तब ते बहले मैं बात करता हूँ मिर्जापुर की तो यहाँ पे देखो मिर्जापुर का जो एक कॉंसेप्ट है ना भाई वो हर किसी को पसंद आता है इसमें कोई एक फैंडम वाला सीन नहीं है यहाँ पे हर तरीके के बाता है मुझे पता है कि आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा देखो भाई मैंने मिर्जापुर को लेके तीन महीने पहले ही आप लोगों को आगां कर दिया था कि मिर्जापुर सीजन थिरी के बाद में अब वैब सीरीज ये लोग नहीं बना रहे है कि ये लोग अब एक मूवी बना रहे है और उस मूवी के अंदर मैंने आप लोगों को एक हीरो को नाम भी बताया जा जिसका बताया जा नितिक रोशन अभी मैं उस पर भी आऊँगा मैं जल्ली से बात को खतम करता हूँ तो अभी यहाँ पर एक टीजर आया है जो कि तरन आदर साब ने अपने ट्विटर अकाउंट से रिलीस किया है तो अब उसके अंदर क्या दिखा है तो यहाँ पर यहाँ पर जेखने को मिला तो यहाँ पर बहुत से लोगों के दिमाग में एक है कि क्या यह जो मूवी आ रही है यह थर्ड जो सीधा रही तो उससे आगे की कहानी होगी तो मैं उसके बारे हैं बता दूँ के बिलकुल नहीं यह एक stand-alone movie तो आ ही रही है लेकिन एक नई story के साथ में एक नई concept के साथ है यानि कि अब जिस तरीके से movies बन रही है न तो इन्हों ने यही सोचा है जिस जमाने में यह web series release हुई थी Amazon पर उस जमाने में इतना action पर लोग ध्यान नहीं देते थे यानि कि 2017 जिस तरीके से अभी यह zonra इतना जादा hit हो रहा है ना बले पर दे पर उस टाइम पर नहीं था उस टाइम पर पर रहा था लेकिन अभी वह पूरा का पूरा establish हो चुका है तो अब इन्होंने सोची है ना बहुत बलिया सोची है क्योंकि इसके अंदर वही सब चीज है जो यहां पर पबलिक फिल्मों में देखना जाती है तो बहुत ही बलिया हो जाएगा लेकिन यह थार्ड सीजन से आगे की कहानी नहीं होगी यह एक stand-alone तो movie होगी होगी और इसके अंदर हमें मुन्ना सारे के सारे जो character हैं जो एक cult character बन चुके हैं वही चीज हमें यहां पर देखने को मिलेगी बस आप यह समझ लो नई story होगी सिर्फ एक movie होगी उन characters को लेके एक नई concept पर एक movie बनेगी proper तो यहां पर जिस तरीके से हमने web series मज़े लिए अब बड़े परदे पर इन्होंने बोला है कि अब पहले हम आप लोगों के पास आते थे कि अब आपको हमारे पास आना है यानि कि थेटर में जाना है तो यह है लेकिन इन्होंने इसकी release date भी दिया 2026 ठीक है कम से कम देड़ साल तो यहां पर एक सबा साल तो है एक देड़ साल तो है इस movie को बनने में और क्या है और इसमें दोस्तों एक नाम हो रहा है था रितिक रोशन का अब रितिक रोशन इस movie में है या नहीं है वो तो आ अवज यह वाली है तो बात करते हैं देखो वनवास की वनवास से जो पोस्टर नहापे निकल के आए現在 आज आया उतकर शुर्मा का तो सबसे पहले नाना पाटेकर के शीन और पातिया बेटे हैं और पूरा जो आसपास ही लींग यहानि की आगे कर रहांज है यहां पर कुछ सोच रहे हैं तो यहां पर ऐसा लग रहा है कि यहां पर कुछ कंबीर सोच रहे हैं और कुछ यहां पर गलत हुआ है इनके साथ में और ऐसा लगता है कि यह अब क्या करें यह कुछ ऐसा सोच रहे है तो कुछ सीन आने वाला मुवी कंदर जिसमें यहां पर मु तो लगतो रहा है गड़ाई एक फोटो ही है लेकिन इस फोटो के अंदर आप फील करो क्या कहना चाह रहा है तो यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि यह जो मूवी है न भाई यह इमोशनली तरीके तोड़ देगी यह बात है अब चलते है सीधा उतकर शर्मा के पश्टर की तरफ कै उतकर शर्मा की जो पोस्टर आया है वो क्या कह रहा है यहां 있어서 यह पर इनका पोस्टर जो आया हो बिल्कुल कूल कूल बाल आगे बैड लूक है चेन है चेन को मूह में लिया हुआ हाथ हो और कलाई में भाई तब कले और अंगूठी है और एक आराम से टी-शर्ट सा इन्होंने डाला हुआ है बहुत ही कूल लुक लग रहा है और पीछे का जो सीन हो एक मार्केट का सीन है पबलिक घूम रही है और बहुत ही यहां पर देखो नॉर्मल लग रहा है कोई जादा एक अपर कराइगर का तो उस चीज से मुझे लग रहा है या तो इन नाइंटी या दो हजार का दो हलो है उस दोडर के हिरोने का मुवी का मुझे आसा लग रहा है क्योंकि जो आनील शर्मा उसी दोर का दिखाने में यहां पे एक तरीके से जो एक महारत हासिल है उनको तो वह चीज मुझे यहां पे देखने को लग रही बाकि पोस्टर यहां पर अच्छा इसका टीजर आ रहा है कल और कल ग्यारा बजे आप लोगों को इसका टीजर देखन और एक emotional teaser हो जिसमें एक दर्द भरा background music हो और इनके characterization हो बस और कुछ नहीं बाकि जो भी दिखाना है वो यहां पर आप ट्रेलर में दिखाएं को कि ट्रेलर ब्ल्कुल लास्ट मायाँगा अगर हम अभी सही दिखा देंगे तो यहां पर पुब्लिक समझ जाएगी story और फिर थेटर में आगे कौन देखेगा तो मैं तो यहीं चाहूंगा कि story को यहां पर जितना चुपाया जाए उतना ज्यादा बहतर होगा बाकी यह है कि देखो यार अनि शर्मा तो हमसे ज्यादा बहतर जानते ही है और लग भी रहा है कि दोखो movie एक अच्छे concept है और देखो ज्य अपना कर लेगी फिर collection भी होगी box office collection भी होगी तो यहां पर यह movie ना एक ठीक ठाक कर लेगी और इसमें ज्यादा tension वाली बात होगी भी नि कमा लेगी है movie सही चल जाएगी यह अपने इसाब से super hit भी हो सकती है और एक hit भी हो सकती है अपने इसाब से जिस budget में यह बनी हुई आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह दोनों पोश्टर और मिर्जापुर की आप लोगों को movie ही अच्छी लगेगी या फिर web series आप लोग क्या चाहते हैं कि मिर्जापुर का आगे क्या है बताओ नीचे कोमेंट में थैंक्स वर वच्चिक